एसिड डालते हैं, एसिड डालने से इसका कलर येलो ही रहता है और बेस डालने पर इसका कलर।
अब है activity 5.4। The teacher is requested to get dilute solution of following chemicals. ये सभी जो केमिकल्स दे रखे हैं जैसे कि hydrochloric acid, sulphuric acid, nitric acid, acetic acid, sodium hydroxide, ammonium hydroxide, calcium hydroxide जो कि लाइम वाटर बोला जाता है। इन सबको लेना है एंड उनका इफेक्ट देखना है Litmus पेपर पर क्या होता है, Turmeric पेपर पर क्या होता है और China Rose सॉल्यूशन के साथ इनका क्या इफेक्ट होता है। फर्स्ट है हाइड्रोक्लोरिक एसिड। अगर इसको Litmus पेपर पर डाला जाता है, ब्लू Litmus पेपर पर, तो ये रेड हो जाता है। अगर रेड पर डाला जाएगा तो कोई भी इफेक्ट नहीं होगा। Turmeric पेपर के साथ किसी पेपर पर जो Turmeric लगाया है उसके ऊपर अगर हम इसको डालेंगे तो इस पर कोई इफेक्ट नहीं होगा। China Rose सॉल्यूशन में अगर इसको डालते हैं हम हाइड्रोक्लोरिक एसिड को, तो ये पिंक हो जाएगा क्योंकि ये एसिड है। अब दूसरे में सल्फ्यूरिक एसिड है। सल्फ्यूरिक एसिड अगर यहाँ पर डालते हैं, सल्फ्यूरिक एसिड का फॉर्मूला है, Litmus पेपर के, के ऊपर इसकी एक दो ड्रॉप्स डालते हैं तो ये ब्लू Litmus को रेड कर देता है क्योंकि ये भी एसिड है और Turmeric पर कोई इफेक्ट नहीं होता और China Rose वाटर के साथ ये पिंक हो जाता है। इसी तरह से नाइट्रिक एसिड का एच एन ओ थ्री का भी यही है, सेम ऐसा ही होगा, इस पर कोई इफेक्ट नहीं होगा और ये पिंक हो जाएगा। और इसी तरह से एसिटिक एसिड का होगा, सेम ऐसा ही होगा, ब्लू टू रेड, और Turmeric पर कोई इफेक्ट नहीं होगा क्योंकि एसिड्स का Turmeric पर कोई इफेक्ट नहीं होता और China Rose वाटर जो है वो pink colour का हो जाएगा। और अब सोडियम हाइड्रोक्साइड लेंगे हम, एन ए ओ एच लिख सकते हैं या सोडियम हाइड्रोक्साइड लिख सकते हैं इसको। ये हाइड्रोक्साइड ये रेड को ब्लू करेगा, रेड Litmus पर अगर डालते हैं तो उसको ब्लू कर देता है, बट इसका ब्लू पर कोई इफेक्ट नहीं होता है। और Turmeric के साथ इसको ऐड किया जाता है तो इसका कलर रेड हो जाता है। और अगर China Rose सॉल्यूशन के साथ इसको डाला जाता है तो उसका कलर ग्रीन हो जाता है। इसी तरह से अमोनियम हाइड्रोक्साइड, तो ये भी रेड को ब्लू कर देता है और Turmeric को रेड कर देता है। यहाँ पर ग्रीन ऑब्जर्वेशन हम लेते हैं। इसी तरह से कैल्शियम हाइड्रोक्साइड जो है उसका भी सेम इफेक्ट होगा, लाइम वाटर लिख लेंगे यहाँ पर।
ये भी सेम इफेक्ट होगा यहाँ पर। तो इससे हमने क्या ऑब्जर्व किया कि ये डाइल्यूट हाइड्रोक्लोरिक एसिड, ये भी एसिड है, ये भी एसिड है, एसिटिक एसिड चार, ये चार तो एसिड्स हैं, इन इंडिकेटर्स पर ये इफेक्ट होगा। और ये जो तीन हैं ये सभी बेसिक इन नेचर हैं, इनका इनके ऊपर ये इफेक्ट होगा। यहाँ तक टेबल भी ख़त्म हो जाती है और तीनों इंडिकेटर्स के बारे में हमने अच्छी तरह से पढ़ लिया है। अब आपको समझ आ गया होगा कि कौन से इंडिकेटर पर एसिड्स के साथ क्या इफेक्ट होता है, बेसिस के साथ क्या इफेक्ट होता है और न्यूट्रल सब्सटेंसेस के साथ कोई भी इफेक्ट नहीं होता है। तो यहाँ तक आपको समझ आ गया होगा। अगर टॉपिक समझ आ गया है please subscribe my channel, share to your friends and like. कुछ समझ नहीं आए तो कमेंट बॉक्स में लिखकर पूछ सकते हैं। Thanks for watching.